हेलो मेरे भाइयों, आप सभी लोगों का एक और नए वीडियो पे स्वागत करता हूँ। मेरे भाइयों, सबसे पहले आप लोग यहाँ पे मेरी स्पीड देख लीजिए इंटरनेट की, जो मैंने apn सेटिंग बनाई है उसके अंदर मुझे कितनी अच्छी खासी स्पीड मिल रही है, चालीस पचास एम बी पी एस की स्पीड मिल रही है। अगर आप लोगों को भी इंटरनेट काफ़ी हद तक स्लो हो चुका है या कुछ डाउनलोड करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, या फिर फेसबुक या यूट्यूब पर आप वीडियो देखते हैं तो बफरिंग करके चलता है, या फिर कॉल पर आप लोग बात करते हैं तो वहाँ पर आप लोगों की कॉल काफ़ी ड्रॉप होती है। तो आज के वीडियो में जो आपको apn सेटिंग बताने वाला हूँ ये काफ़ी कमाल की apn सेटिंग होने वाली है। बीच में आप लोगों को मैं इस apn सेटिंग के बारे में कुछ बताने वाला हूँ और वीडियो के एंड में भी आप लोगों को कुछ ऐसी बात बताऊंगा जो आप लोगों को अगर इंटरनेट आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा स्लो चलता है तो वो चीज़ आप लोगों के बहुत काम आने वाली है। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखना, वीडियो को एक लाइक कर देना, क्योंकि आप लोग वीडियो को एक लाइक नहीं करते। आप लोगों का एक लाइक मेरी वीडियो को और ज़्यादा लोगों के बीच में पहुंचाता है। तो आप लोगों को वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑल पर कर लेना और नीचे इंस्टाग्राम का लिंक है वहाँ जाके ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो कर लो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर।
मोबाइल के होम स्क्रीन पे मैं आ चुका हूँ। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं मेरे भाइयों, इस सेटिंग को बनाने से पहले आप लोगों को मोबाइल में दो तीन सेटिंग और करनी होगी। इसके साथ साथ मेरे भाइयों, अगर आप लोगों के पास थ्री जी मोबाइल है या फोर जी मोबाइल है जो काफ़ी ज़्यादा पुराना हो गया, तो आप लोगों को क्या करना है, कुछ जो सेटिंग आप लोगों के मोबाइल में होगी उसे ऑन कर लेना, और नहीं है तो जो जो चीज़ें मैं बताऊंगा उसे ऑन कर लेना। इसके साथ साथ मेरे भाइयों, अगर आप लोगों का नेट रात को स्लो चलता है या दिन में स्लो चलता है या रात को चलता ही नहीं है, तो इस सेटिंग को ज़रूर कर लेना जो मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना होगा, अपने मोबाइल सेटिंग में जाना होगा। मोबाइल सेटिंग में जाने के बाद आप लोगों ने जाना होगा मोबाइल नेटवर्क में, ठीक है। मोबाइल नेटवर्क में जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा मोर सेटिंग का, आप लोगों ने इस पर टैप करना है। और यहाँ पे से आप लोगों का, भाई मेरा मोबाइल फाइव जी है तो मैंने स्मार्ट फाइव जी को ऑन किया हुआ है, ठीक है। आप लोगों के यहाँ पे फोर जी होगा तो आप लोगों को एल टी का आ रहा होगा ऑप्शन फोर, या फिर वोल्टी लिखा हुआ आ रहा होगा या फोर जी लिखा हुआ आ रहा होगा, तो आप लोगों ने इसे ऑन कर लेना है, ठीक है। मेरे में फाइव जी है तो मैं स्मार्ट फाइव जी को ऑन कर रहा हूँ। अगर आपके पास फाइव जी है स्मार्ट फाइव जी तो आप लोगों ने इसे आके ऑन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद बैक आना है। बैक आने के बाद मेरे भाइयों आप लोगों ने जाना है सिम में, यहाँ पे आप लोगों को आ जाना है। और यहाँ पे आने के बाद मेरे भाइयों अगर आपकी वोल्टी कॉल ऑफ है तो सबसे पहले आप लोगों ने इसे ऑन कर लेना है, ठीक है। इसे ऑन करने के बाद मेरे भाइयों यहाँ पे आप लोगों को प्रेफरेंस नेटवर्क टाइप्स मिल जाएगा, आप लोगों को इस पर टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद मेरे भाइयों आप लोगों ने यहाँ पे क्या करना है, अगर आप लोगों के पास थ्री जी मोबाइल है तो यहाँ पे ओनली थ्री जी आएगा तो थ्री जी पे क्लिक कर देना। अगर फोर जी है तो फोर जी आएगा तो फोर जी पे क्लिक कर देना। अगर फाइव जी है तो आप लोगों ने फाइव जी को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद बैक आना है। बैक आने के बाद मेरे भाइयों आप लोगों ने नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा एस एस पॉइंट नेम का, आप लोगों को इस पर टैप करना है। और ऊपर आप लोगों को यहाँ पे एक सेटिंग मिल जाती है प्लस का आइकन, आप लोगों को इस पर टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद आप लोगों के सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप लोगों को apn सेटिंग जो मैं बताने वाला हूँ वो बनानी है।
में यार रात को नेट स्लो चलता है ना, या फिर चलता ही नहीं है, डाउनलोडिंग ही कुछ नहीं होता। जैसे आप मूवी डाउनलोड करते हैं, कुछ भी डाउनलोड करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है ना, तो उसके लिए मैं ये सेटिंग बता रहा हूँ। तो आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने आना है नेम पे। नेम पे आने के बाद यहाँ पे आप लोगों ने टाइप करना है जियो स्पेस ए आई
इंटरनेट, ठीक है। आप लोगों ने ये लिख लेना है। कैसे लिखना है बता देता हूँ। जियो में जे बड़ा होगा, फिर स्पेस देना, फिर ए आई होगा, ए आई में ए बड़ा होगा, फिर इंटरनेट लिखना है जिसमें आई आपका बड़ा होगा, ठीक है। नेम में आप लोगों ने ये लिख लिया। उसके बाद apn में आना है। apn में आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को लिखना है जियो इंटरनेट, ठीक है। ये आप लोगों की स्मॉल लेटर में रहने वाली है तो स्मॉल लेटर में लिख लेना। उसके बाद मेरे भाइयों आप लोगों को नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ पे प्रॉक्सी आएगा तो प्रॉक्सी को नॉट सेट रहने देना। पोर्ट आएगा, पोर्ट को भी नॉट सेट. उसके बाद यूज़र नेम आएगा। यूज़र नेम में आप लोगों को टाइप करना है, जो मैं टाइप कर रहा हूँ वही आप लोगों को टाइप करना है। तो यहाँ पे आप लोगों ने लिखना है, तो यहाँ पे यूज़र नेम में आप लोगों को टाइप करना होगा। स्पीड में एस बड़ा होगा, स्पेस नहीं देना, बोट लिखना है, बी बड़ा होगा, फिर डॉट लिखना है, फिर जियो लिखना है, जे बड़ा होगा, फिर ए आई लिखना है, ए बड़ा होगा, ठीक है, समझ गए। उसके बाद पासवर्ड नॉट सेट, सर्वर पे आएंगे, सर्वर पे आप लोगों को आके लिखना होगा W W dot Google dot com, ठीक है। आप लोगों ने ये लिख लेना होगा जिसमें जी बड़ा होगा गूगल में, ठीक है। उसके बाद मेरे भाइयों एम एम एस सी आएगा, छोड़ देना, एम एम एस पोर्ट आएगा, छोड़ देना, एम एम एस प्रॉक्सी आएगी, छोड़ देना, ठीक है। एम सी सी छोड़ देना, एम एन सी छोड़ देना। अब मैंने आप लोगों को बोला था वीडियो के बीच में मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ, तो मेरे भाइयों मैं आप लोगों को वीडियो के बीच में यही बताने वाला हूँ। अगर आप लोगों में ये apn सेटिंग काम नहीं करती, अगर आप लोगों को ये जो apn सेटिंग मैं बता रहा हूँ नहीं करती, बहुत से लोगों में पुराना मोबाइल होता है, थ्री जी मोबाइल होता है, या फिर ये सेटिंग काम नहीं करती, तो आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तीन वीडियो मिल जाएंगे जिसमें मैंने अलग-अलग जियो की apn सेटिंग बताई हुई है जो थ्री जी, फोर जी, फाइव जी सब मोबाइल में काम करने वाली है। तो उन तीनों वीडियो को जाकर देख लेना और वो तीनों apn सेटिंग आप लोगों ने देख के बना लेनी है। आप लोगों का नेट 110% फास्ट हो जाएगा, इस बात की गारंटी है। वैसे तो इसमें भी आप लोगों का नेट मतलब चलने ही वाला है 110%, लेकिन इनकेस अगर किसी मोबाइल में कोई पुराना मोबाइल है उसमें नहीं चलता तो आप लोगों ने ये सेटिंग बना लेनी है, ठीक है। नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दी है मैंने तीनों वीडियो। उसके बाद आप लोगों ने नीचे आना होगा, एम का ऑप्शन मिल जाएगा ऑथेंटिकेशन टाइप, आप लोगों को इसको टैप करना होगा और इस पर लास्ट वाले को आप लोगों ने सेलेक्ट कर लेना होगा, ठीक है। उसके बाद apn टाइप में यहाँ पे आप लोगों का डिफ़ॉल्ट या एस पी यू एल भी लिखा हो सकता है, तो आप लोगों ने यहाँ पे सिर्फ डिफ़ॉल्ट टाइप कर लेना है, ठीक है। जैसे मैं डिफ़ॉल्ट लिख रहा हूँ आप लोगों ने ऐसे ही लिख लेना है, ठीक है। आप लोगों ने डिफ़ॉल्ट लिख लेना है। उसके बाद apn रोमिंग प्रोटोकॉल होगा तो आप लोगों ने इस पर टैप करना है और लास्ट वाले को सेलेक्ट कर लेना है फोर स्लैश सिक्स को, ठीक है। उसके बाद रोमिंग प्रोटोकॉल में भी फोर स्लैश सिक्स को, ठीक है। और लास्ट में आपको लोगों की यहाँ पे बैरियर सेटिंग आ जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। मैंने आप लोगों को बोला था वीडियो के एंड में भी मैं आप लोगों को कुछ चीज़ बताऊंगा, तो पहले बैरियर सेटिंग देख लो, उसके बाद मैं वीडियो को एंड में आप लोगों को जो बताऊंगा वो भी समझ लेना, ठीक है। उसके बाद बैरियर सेटिंग पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखो मेरे भाइयों, अब किसी के पास हो सकता है कि भाई नया मोबाइल ना हो, कोई पुराना ही मोबाइल चलाता है बट उसकी इंटरनेट की स्पीड अच्छी नहीं आती, तो उसको क्या करना है भाई, उस पर अगर एल टी सेलेक्ट नहीं होता ये तो आप लोगों ने क्या करना है, अगर पुराना मोबाइल है और ये सारे जो मैं बता रहा हूँ ये सेलेक्ट नहीं होते तो आप लोगों ने एल टी को हटा के और सब हटा देना जो ऑप्शन आप लोगों में सेलेक्ट नहीं होते या फिर बैक हो जाता है, ठीक है। तो आप लोगों ने नॉट स्पेसिफाइड पे क्लिक करके सेटिंग को कर देना है सेव, ठीक है। ये तो उन लोगों के लिए बात हो गई जिनके पास मोबाइल पुराना है, ठीक है। और जिनके पास फोर जी मोबाइल है उनको ये एल टी सेलेक्ट कर लेना है, H S P A select कर लेना है और यहाँ पे से नीचे आप लोगों को एक जी पी आर एस मिल जाएगा। ये तीन सेटिंग आप लोगों ने सेलेक्ट कर लेनी है। नए मोबाइल में तो ये सेलेक्ट हो जाएगी, अगर किसी के पास फाइव जी हैंडसेट है तो उसमें तो ये सेलेक्ट हो जाएगी, ठीक है। ये तीन सेटिंग आप लोगों ने सेलेक्ट कर लेनी है। सेलेक्ट करने के बाद M V N O type आप लोगों ने छोड़ देना है और ऊपर से आके सेटिंग को सेव कर देना है, ठीक है। सेटिंग को मैं यहाँ पे से सेव कर देता हूँ। सेटिंग हमारी सेव हो चुकी है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये बन के आ गई है, ठीक है। अब आप लोगों को आज जिस पे भी अभी तक इंटरनेट चल रहा होगा उस पे से आप लोगों को सेटिंग हटा के इस वाली सेटिंग पे क्लिक कर देना है, ठीक है। टैप करना है, टैप करने के बाद आप लोगों ने सिंपल सा आके नीचे एल टी वाले को सिलेक्ट कर लेना है या फिर नॉट स्पेसिफाइड को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद सेटिंग सेव कर देना, सेटिंग सेव करके बैक आ जाना है। बैक आने के बाद मेरे भाइयों आप लोगों ने क्या करना है, अब यहाँ पे ध्यान से समझ लो भाइयों। मैंने आप लोगों को बोला था वीडियो के एंड में मैं आप लोगों को कुछ बताने वाला हूँ। वीडियो के एंड में मैं आप लोगों को ये बताने वाला हूँ, ये जो सारी सेटिंग है ना मेरे भाइयों, मैंने डाल दी है अपने इंस्टाग्राम के बायो में, वहाँ से जाके आप लोग ये सारी सेटिंग को कॉपी कर लेना। इंस्टाग्राम का लिंक मेरा नीचे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके ये सारी सेटिंग आप लोग ले सकते हो और अपना जाके ए टू जेड को पेस्ट कर सकते हो। सारी सेटिंग को आपको लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली, ठीक है। और टेलीग्राम पे भी ज्वाइन हो जाना, टेलीग्राम पे भी इसकी सेटिंग आप लोगों को देखने को मिल जाएगी, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो आप लोगों ये सेटिंग बना के अपना नेट की स्पीड चेक करना और नीचे कमेंट करके जरूर बताना उसके बाद कि आप लोगों को कितने की स्पीड मिल रही है, कैसी स्पीड मिल रही है, ठीक है। तो आई होप मेरे भाइयों आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को ऑल पर करके जरूर जाना।